हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे इस साल 2023 के अंदर Top 3 Mutual Fund Scheme कौन सी हो सकती है जिसके अंदर अगर हम इन्वेस्ट करें तो रिटर्न तो अच्छा मिले ही, पर हमारे लिए रिस्क भी बहुत ज्यादा कम हो। तो जानेंगे हम इस वीडियो के अंदर। और दोस्तों आज वीडियो के अंदर आपको कुछ नयापन लग रहा होगा, बैकग्राउंड वगैरह चेंजेस लग रहे होंगे। तो जी हाँ दोस्तों, मैंने बैकग्राउंड के चेंजेस किए हैं और मैं बैकग्राउंड क्या है कि चेंज करता रहता हूँ, कभी इस दीवार पर कभी उस दीवार पर मैं शूट करता रहता हूँ, क्या कि इससे नयापन आ जाता है वीडियो के अंदर। और दोस्तों ये पीछे वाला बैकग्राउंड आपको कैसा नजर आ रहा है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि मैंने पीछे जो सारी तस्वीरें हैं पीछे सेट कर दिया है। उसके अलावा अभी जो फोन से मैं जिस फोन से शूट करता था अभी मैं आईफोन पे स्विच कर दिया है, तो आईफोन से अभी शूट कर रहा हूं, तो क्वालिटी वगैरह कैसी लग रही है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इस वीडियो के अंदर हम सबसे पहले बात करेंगे कि कोई भी Mutual Fund Scheme को खुद से अगर सेलेक्ट करना होता है तो कौन से पॉइंट्स का हमें ध्यान रखना चाहिए, किस पैरामीटर्स पर हमें Mutual Fund Scheme को सेलेक्ट करना चाहिए। फिर दोस्तों दूसरा हम जानेंगे इंडिया की Top 3 Mutual Fund schemes कौन सी हो सकती है। पर्सनली मैंने इसको एनालिसिस किया, मुझे काफी बढ़िया पसंद आ रही है, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले देखते हैं कि कोई भी Mutual Fund Scheme को सेलेक्ट करते वक्त कौन से पॉइंट्स, कौन से पैरामीटर्स का हमें ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहली चीज तो ये है कि कोई भी Mutual Fund Scheme को अगर सेलेक्ट करते हैं तो हमें पास्ट परफॉर्मेंस नहीं देखना है। मतलब पिछले 4 सालों में, 5 सालों में या 3 सालों में उसने कैसा परफॉर्मेंस किया है ये हमें नहीं देखना है। मतलब काफी लोग क्या है कि हमें सजेस्ट कर देते हैं कि पिछले 2 सालों में मेरी इस Mutual Fund Scheme ने काफी बढ़िया रिटर्न बना के दिया है। तो जरूरी नहीं है कि जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो तीसरे साल वो नेगेटिव रिटर्न दे दे, तो ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है। और उसके अलावा कोई ऐसी Mutual Fund Scheme हो जिसने पिछले 1-2 सालों में नेगेटिव रिटर्न दिया हो, पर आप जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो अगले साल वो पॉजिटिव रिटर्न दे देती है, तो ऐसा भी पॉसिबल हो जाता है। तो हमें पास्ट रिटर्न पर कभी भी ध्यान नहीं देना चाहिए। तो किस पर ध्यान देना चाहिए वो भी मैं आपको आगे बताता हूं। तो हमें सबसे ज्यादा कोई भी Mutual Fund Scheme के अंदर यह देखना चाहिए कि उसका Portfolio कैसे बना हुआ है, उसके अंदर जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो कैसा है, ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि कोई भी Mutual Fund Scheme है उसका Portfolio, उसका होल्डिंग पैटर्न हम कैसे देखेंगे, हमें कैसे पता चलेगा? तो कोई टेंशन करने वाली बात नहीं है, वीडियो के आखिर में मैं आपको सब क्लियर कर दूंगा कि हमें कहां देखना है और कैसे देखना है, सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो देखिए दोस्तों, कोई भी Portfolio के अंदर हमें यह देखना होता है कि उसके अंदर शेयर कैसे सेलेक्ट किए गए हैं और उसके अलावा इसका Portfolio डाइवर्सिफाइड है या नहीं है। डाइवर्सिफाइड मतलब उसके अंदर अलग अलग सेक्टर के अंदर इन्वेस्टमेंट होना जरूरी है, जैसे फाइनेंशियल सेक्टर है, इलेक्ट्रिक व्हीकल का सेक्टर है, केमिकल सेक्टर है, ग्रीन एनर्जी का सेक्टर है, तो अलग अलग सेक्टर के अंदर इन्वेस्टमेंट है या नहीं है। और उसके अलावा जो मार्केट कैप है, मतलब जो large cap, mid cap, small cap, ये तीनों ही मार्केट कैप होते हैं, उसके अंदर थोड़ा थोड़ा इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। मतलब Portfolio पूरा डाइवर्सिफाइड होना चाहिए। इससे क्या है कि कभी एक सेक्टर कम रिटर्न दे तो दूसरा सेक्टर उसको संभाल लेता है। तो इससे क्या है कि Mutual Fund Scheme को मजबूती भी मिलती है और रिस्क भी बहुत कम रहता है। फिर दोस्तों तीसरी चीज हमें यह देखनी है कि कोई भी Mutual Fund Scheme है उसका एक्सपेंस रेशियो कितना है, उसका एग्जिट लोड कितना है। तो देखिए दोस्तों, कोई भी Mutual Fund Scheme अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो उसका एक्सपेंस रेशियो और एग्जिट लोड एक परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। हालांकि एक परसेंट से ऊपर भी होते हैं किसी किसी के, पर एक परसेंट से कम ही हो तो ज्यादा बेहतर है। फिर दोस्तों हमें चौथी चीज ये देखनी है, जहां पर भी हमारी Mutual Fund Scheme है तो वो एएमसी कंपनी कैसी है, उसकी रेप्यूटेशन कैसी है, और उसके अलावा जो उसके फंड मैनेजर्स है उनकी रेप्यूटेशन कैसी है। तो जो इंडिया के अंदर बड़ी बड़ी एएमसी कंपनीज है, जिसके अंदर एसबीआई एएमसी कंपनी है, एचडीएफसी है, एक्सिस है, आईसीआईसीआई है, आदित्य बिरला सन लाइफ है, निप्पॉन है, यूटीआई है, तो ये जानी मानी काफी अच्छी और रेप्यूटेड एएमसी कंपनीज है। और पांचवी सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज, किसी भी Mutual Fund Scheme में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो उसके अंदर आपका गोल कैसा है, क्या गोल से आप इन्वेस्ट कर रहे हो, किस मकसद से इसके अंदर इन्वेस्ट कर रहे हो। तो ये डिपेंड करता है अलग अलग एज ग्रुप पर। मतलब अगर आपकी एज कम है तो आपकी रिस्क लेने की क्षमता थोड़ी ज्यादा होगी, आप रिस्की फंड्स के अंदर ज्यादा इन्वेस्ट करेंगे जहां पर रिटर्न ज्यादा मिलता हो। उसके बजाय अगर आप रिटायर्ड पर्सन को देखेंगे, मतलब एक रिटायर्ड आदमी है, तो वो क्या करेगा कि अपनी जो पूंजी है, उन्होंने जो भी सेविंग की है उसको क्या है कि सुरक्षित रखने की कोशिश करेगा, कम रिस्क वाले फंड्स वो सेलेक्ट करेगा। तो क्या है कि अलग अलग एज के हिसाब से अलग अलग रिस्क टेकिंग कैपेसिटी होती है। तो आपकी रिस्क लेने की क्षमता कैसी है उस हिसाब से हमें Mutual Fund Scheme सेलेक्ट करनी है। जैसे मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं कि जो कोई भी लार्ज कैप फंड होता है या लार्ज कैप स्टॉक होता है, उसके अंदर क्या है कि रिस्क बहुत ज्यादा कम होता है और रिटर्न मिलने के चांसेस भी उतने ही ज्यादा कम होते हैं। मिड कैप स्टॉक होता है, उसके अंदर ग्रोथ के चांसेस लार्ज कैप से थोड़े ज्यादा होते हैं और रिस्क भी लार्ज कैप से थोड़ा सा ज्यादा होता है। और जो स्मॉल कैप कंपनीज होती है, मतलब छोटी कंपनीज होती हैं, उसके अंदर रिटर्न मिलने के चांसेस भी काफी ज्यादा होते हैं और रिस्क भी काफी ज्यादा होता है। रिस्क इसलिए होता है क्योंकि जो स्मॉल कैप कंपनीज है, कभी कुछ ऊपर नीचे हो जाए मार्केट के अंदर तो गिरते भी एक साथ ज्यादा है, और उसके अलावा कुछ बैंक डिफॉल्ट वगैरह भी हो जाती है, कभी कभार कंपनियां डूब भी जाती है, तो स्मॉल कैप में अंदर रिस्क सबसे ज्यादा रहता है। पर दोस्तों मैंने ये देखा है कि जब भी हम लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं Mutual Fund के अंदर, मतलब पांच साल, दस साल या बीस साल के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो सारी जो लार्ज कैप फंड्स है या मिड कैप फंड्स है या स्मॉल कैप फंड्स है, सभी में रिटर्न जो है लगभग बराबर जैसा ही मिलता है, मतलब ज्यादा फर्क हमें देखने को नहीं मिलता है क्योंकि सारी कंपनीज ग्रोथ तो करेगी ही। तो दोस्तों ये हो गए टोटल पांच पैरामीटर्स जिसको देख के आप कोई भी Mutual Fund Scheme सेलेक्ट कर सकते हैं खुद से। और दोस्तों ये पैरामीटर्स वगैरह देखने कैसे हैं तो वो वीडियो के अंत में आपको बता दूंगा। अब दोस्तों जानते हैं कि 2023 के अंदर Top 3 Mutual Fund Schemes कौन-कौन सी हो सकती है। और दोस्तों ये जो स्कीम्स है पर्सनली मैंने स्टडी की है और मैंने एनालिसिस किया है, तो जरूरी नहीं है कि आप इसके अंदर इन्वेस्ट करें। कोई भी इन्वेस्टमेंट का डिसीजन ले तो अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के लें। तो देखिए दोस्तों पर्सनली अगर मेरी बात करें तो मुझे Mutual Fund के अंदर पर्सनली फ्लेक्सी कैप फंड्स काफी अच्छे लगते हैं। अब ये फ्लेक्सी कैप फंड क्या होता है? फ्लेक्सी कैप फंड के अंदर क्या होता है कि लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप तीनों का मिक्सचर होता है। मतलब ऐसा नहीं है कि लार्ज कैप में ही सिर्फ इन्वेस्ट कर रहे हैं, सिर्फ मिड कैप में ही कर रहे हैं या सिर्फ स्मॉल कैप में ही कर रहे हैं। ऐसी स्कीम्स भी अलग अलग आती है, large cap funds, mid cap funds और स्मॉल कैप फंड्स। पर फ्लेक्सी कैप के अंदर क्या है कि लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप तीनों का मिक्सचर होता है। इससे क्या है कि रिटर्न भी अच्छा मिलता है स्मॉल कैप और मिड कैप से, और लार्ज कैप से Portfolio बैलेंस भी रहता है, रिस्क कम रहता है। तो दोस्तों वैसे देखा जाए तो काफी कंपनीज की फ्लेक्सी कैप स्कीम्स वगैरह आती है, जैसे H D F C, S B I वगैरह है, एक्सिस, आई सी आई सी आई है, यूटीआई Mutual Fund है। और पर्सनली अगर मैंने देखा है तो यूटीआई फ्लेक्सी कैप मुझे काफी पसंद आई, उसका Portfolio वगैरह मुझे काफी अच्छा नजर आया है। तो अब इसके अंदर क्या है कि लार्ज कैप के अंदर करीब करीब 60% का इन्वेस्टमेंट है, मिड कैप के अंदर करीबन 34% जैसा इन्वेस्टमेंट है, स्मॉल कैप के अंदर करीबन 4% जैसा इन्वेस्टमेंट है, कुछ डेप्ट वगैरह और कुछ कैश के अंदर इन्वेस्टमेंट है। और इसके अंदर जो शेयर है वो भी मुझे काफी अच्छे नजर आए, मतलब जो इसकी होल्डिंग्स है, जो इसका Portfolio है वो भी मुझे ठीक लगा। और दोस्तों ऐसा जरूरी नहीं है कि आप यूटीआई फ्लेक्सी कैप ही चुने, और भी काफी सारी एएमसी कंपनीज जैसे H D F C, Aditya Birla, Axis, ICICI, उनके भी फ्लेक्सी कैप फंड्स आते हैं। जैसा Portfolio आपको पसंद आए वो देख के आराम से इन्वेस्ट कीजिए। फिर दोस्तों दूसरी जो Mutual Fund Scheme मुझे सबसे ज्यादा पसंद आती है वो है इंडेक्स फंड्स। इंडेक्स मतलब दोस्तों जैसे निफ्टी होता है, निफ्टी 50, और सेंसेक्स होता है, सेंसेक्स जो बीएसई 30 जिसको बोलते हैं, डायरेक्ट इंडेक्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं। इंडेक्स के अंदर क्या होता है कि निफ्टी के अंदर 50 टॉप कंपनियां लिस्टेड होती है, तो जो भी टॉप 50 कंपनियां होती है इंडिया की सबसे बड़ी कंपनीज, उनके अंदर इन्वेस्टमेंट किया जाता है। कोई भी कंपनी का हो, सब में एक ही Portfolio होगा। और सेंसेक्स का इंडेक्स फंड अगर देखें, मतलब बीएसई 30 के नाम से आता है, बीएसई एसएनपी के नाम से आता है, तो उसके अंदर अगर देखें तो टॉप 30 कंपनीज लिस्टेड होती है। और दोस्तों जो इसका Portfolio है हर 6 महीने के अंदर चेंजेस होता रहता है, क्योंकि देखिए दोस्तों मार्केट कैप के अनुसार कंपनियों का मार्केट कैप बढ़ता और घटता रहता है, तो टॉप 30 और टॉप 50 की लिस्ट में अलग अलग कंपनीज आती रहती है, तो Portfolio जो है बार बार डाइवर्सिफाइड होता रहता है। तो जो ये इंडेक्स फंड होते हैं उसके अंदर क्या है कि हर कंपनी का लगभग सेम ही Portfolio होता है, तो किसी भी कंपनी में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, H D F C, S B I, Axis, I C I C I, U T I, Aditya Birla. फिर दोस्तों तीसरी टाइप की ऐसी स्कीम है, मतलब ये सबके लिए है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बहुत कम रिस्क लेना चाहते हैं, तो उनके लिए लार्ज कैप फंड्स काफी बढ़िया हैं। मतलब आप लार्ज कैप फंड्स के अंदर देख लीजिए कौन सी कंपनीज अच्छी हैं, तो लार्ज कैप फंड्स काफी बढ़िया और कम रिस्क वाले रहते हैं। और ये अगर लार्ज कैप में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इंडेक्स फंड सबसे बढ़िया है, जिसके अंदर सारे लार्ज कैप ही स्टॉक्स होते हैं। दूसरे ऐसे लोग होते हैं जो थोड़ा सा रिस्क ज्यादा लेना चाहते हैं, मतलब लार्ज कैप वालों से थोड़ा सा ज्यादा रिस्क लेंगे तो मिड कैप फंड्स भी काफी आते हैं, तो उसके अंदर भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। फिर दोस्तों तीसरे ऐसे लोग आते हैं कि जो सबसे ज्यादा रिस्क ले सकते हैं, तो वो स्मॉल कैप फंड्स के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। और अगर लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप के अंदर देखें तो मुझे एसबीआई के म्यूचुअल फंड्स काफी बढ़िया और बैलेंस लगे।
और फिर अगर बात करें तो एक्सिस के भी ठीक है, यूटीआई के भी ठीक है। और दोस्तों ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, मुझे पर्सनली जो पसंद आ रहा है वो मैं आपको बता रहा हूं, और जरूरी नहीं है कि आप इसके अंदर इन्वेस्ट करें। और अभी मैंने एक्सिस स्मॉल कैप फंड का भी एनालिसिस किया था, उसका Portfolio भी मुझे काफी बढ़िया लगा। मतलब जो स्मॉल कैप फंड्स है उसके अंदर उसका Portfolio मुझे काफी बैलेंस लगा। फिर दोस्तों उसके अलावा कुछ थीम बेस्ड फंड्स आते हैं, मतलब ये मैं एक्स्ट्रा में आपको बता रहा हूँ। थीम बेस्ड फंड मतलब जैसे कोई भी थीम पर बेस्ड होते हैं, जैसे IT sector वाले फंड्स आते हैं, कोई टेक्नोलॉजी फंड्स आते हैं, कोई ऑटोमोबाइल रिलेटेड फंड्स आते हैं, कोई ग्रीन एनर्जी सेक्टर पर फंड्स आते हैं, कोई इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पर फंड आते हैं। तो जैसा आपको लगे कि भाई आने वाले चार से पांच सालों में इनके अंदर ग्रोथ देखने को मिल सकती है, तो अपना टारगेट बना के उसके अंदर भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें क्लियर हो गई कि किस पैरामीटर पर हमें सारे Mutual Fund Scheme सेलेक्ट करनी चाहिए। और Top 3 Mutual Fund Scheme भी मैंने आपको बता दी कि निफ्टी इंडेक्स फंड है या सेंसेक्स का इंडेक्स फंड है, और उसके अलावा फ्लेक्सी कैप फंड्स मैंने आपको बताया, यूटीआई का फ्लेक्सी कैप मुझे ठीक लगा। और उसके अलावा स्मॉल कैप फंड्स मैंने आपको बताया जिसके अंदर एक्सिस और एसबीआई के स्मॉल कैप फंड्स काफी अच्छे हैं। तो ये Top 3 Mutual Fund Scheme है 2023 के अंदर। और दोस्तों मैं आपको कोई सजेशन नहीं कर रहा हूं कि आप इन्वेस्ट कीजिए, आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करें तो अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के कीजिए। और दोस्तों मैंने आपको कहा भी था कि अंत में मैं आपको बताऊंगा कि ये जो पैरामीटर्स हैं हमें कहां पर देखने हैं। तो देखिए दोस्तों, आपका जहां पर डीमेट अकाउंट है जैसे Zerodha, Upstox, एंजल, तो यहाँ के भी Mutual Fund के लिए अलग अलग वेबसाइट और उनकी ऐप वगैरह भी है, तो वहां पर भी ये सारी चीजें आप देख सकते हैं। अगर आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है तो बिल्कुल Free में डीमेट अकाउंट खुलवाने की लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। या आप ये काम कीजिए, आप गूगल पर भी सर्च करते हैं, कोई भी Mutual Fund Scheme का नाम लिख लीजिए तो आपको बहुत सारी वेबसाइट दिखा देगी। उसके अंदर ग्रो भी बढ़िया है, ग्रो के अंदर भी आप सारी चीजें देख सकते हैं। तो ग्रो की वेबसाइट अगर आप खोलते हैं उसके अंदर कोई भी Mutual Fund Scheme का अगर आप नाम डालिए, जैसे UTI flexi cap mutual fund scheme का नाम डालते हैं तो उसका चार्ट दिखा देगा, एक महीने का चार्ट, एक साल का चार्ट, पांच साल का चार्ट, ओवरऑल चार्ट कैसा है, कैसा रिटर्न बना के दिया है, वो सारी चीजें देखने को क्लियर हो जाती है। फिर दोस्तों नीचे होल्डिंग के अंदर आ जाते हैं। होल्डिंग के अंदर पूरा हमें Portfolio दिखाएगा। इसके अंदर हमें ये शेयर देखने हैं कि Portfolio के अंदर शेयर कैसे हैं। इससे हमें ये फायदा होता है कि कौन-कौन से शेयर सेलेक्ट किए, हमें देख के आराम से इन्वेस्ट कर पाएंगे। फिर दोस्तों इसके अंदर थोड़ा और जाएंगे डीपली तो हमें ये पता चलेगा कि कौन-कौन से सेक्टर के अंदर इन्वेस्टमेंट किया गया, फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर या टेक्नोलॉजी सेक्टर के अंदर या ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर, केमिकल सेक्टर के अंदर और इक्विटी के अंदर। इक्विटी मतलब जो शेयर मार्केट के अंदर कितना इन्वेस्टमेंट है, डेप्ट के अंदर कितना इन्वेस्टमेंट है, कैश के अंदर कितना इन्वेस्टमेंट है, ये सारी चीजें आपको देखने को मिल जाएगी। और फिर दोस्तों थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं तो एक्सपेंस रेशियो है, एग्जिट लोड है, ये सारी चीजें भी दिखा देगा। तो ऐसी बहुत सारी वेबसाइट है जहां पर आप सर्च कर सकते हैं। ग्रो बढ़िया है, ग्रो पर आपको आसानी से मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थी इंडिया की Top 3 Mutual Fund schemes. आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों आपके पसंदीदा Mutual Fund Scheme कौन-कौन सी है वो भी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।